तो दोस्तों, अगर आप भी समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी खाने के शौकीन हैं तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही स्वादिष्ट कुरकुरा हुआ बहुत ही मज़ेदार नाश्ता, जिसे आप बिना आटा गूँथे ही बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही कम मेहनत में, बहुत ही कम सामानों से घर में रखे हुए कुछ ही सामानों से आप इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और करारा है और जिसे भी आप खिलाएंगे वो तो बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेगा दोस्तों। तो चलिए ये स्वादिष्ट नाश्ते को हम बनाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये नाश्ता कितना बढ़िया दिखा दिख रहा है। देखने से ही पता चल रहा है कि कितना ये मज़ेदार नाश्ता बनके तैयार हो गया है। इसे आप चाय के साथ खाइए या चटनी के साथ खाइए, जैसे भी खाएंगे दोस्तों बहुत ही बढ़िया लगेगा। इसे आप सफ़र के लिए भी बनाकर ले जा सकते हैं या बच्चों के लंच के लिए या डिनर के लिए बनाइए, या कभी हल्का फुल्का भूख लगा हो तो बनाइए, या रोटी सब्जी बनाने के ना मन हो तो ये बना लीजिए, बहुत ही झटपट बन जाता है। तो दोस्तों, इसके लिए कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे, एक चम्मच जीरा और दो हरी मिर्च का बारीक काट करके ली हुई है। थोड़ा सा इसे जीरा के साथ क्रैकल होने देते हैं और उसके बाद हम डालेंगे एक कप पानी और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। इसमें उबाल आने देंगे। हमने दो कच्चे आलू को छील करके कद्दूकस कर लिया हुआ है, दो तीन बार इसे धो लिया था। तो चलिए इसे हम एटी परसेंट तक पका लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, थोड़ा ये आलू सॉफ्ट हो गया है, देख लीजिए। इसके बाद हम उसी कप से एक कप गेहूं का आटा लिए थे। जिस कप से पानी लेना है उसी कप से गेहूं का आटा लेना, कप हो या कटोरी, कोई भी चीज़ का आप मेजरमेंट कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम डो फॉर्म में ला देते हैं। तो देख सकते हैं ये डो फॉर्म में आ चुका है। तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो देखिए हमने एक थाली पलट के रखी हुई है, उस पर हमने थोड़ा सा ऑयल ग्रीस किया हुआ है और इस पर हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। तो दोस्तों, आप चाहे तो इसे टिक्की का भी शेप दे सकते हैं या मेदू वड़ा का भी शेप दे शेप दे सकते हैं, जिस तरीके से मेदू वड़ा बनता है, या लंबा शेप दे सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, या ट्रायंगल शेप दे सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। पर दोस्तों, इसका मैं शेप कुछ अलग रखने वाली हूँ, थोड़ा यूनिक रखने वाली हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसे कुछ इस तरीके से किनारे से कट करके निकाल लेंगे, बीच से काटेंगे। तो दोस्तों, इसका हम चौकोर शेप देने वाले हैं। इससे नाश्ता देखने में काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगेगा और खाने में तो लगेगा ही। तो चलिए दोस्तों, नाश्ता हमने सारे बनाकर तैयार कर लिए हुए हैं, देख सकते हैं ना। तो इसके लिए घोल तैयार करेंगे। इसके लिए चार चम्मच हम मैदा डालेंगे और इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे धनिया की पत्ती, एक चम्मच सफ़ेद तिल और आधा चम्मच हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। दोस्तों, मैदा की जगह पर आप गेहूं का आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी पानी डालते हुए इसका एक गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, घोल की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से होनी चाहिए। इसमें इसे हम डालेंगे और अच्छे से इसमें लपेट लेंगे। और चलिए तेल हमारा गर्म है, फ्राई कर लेते हैं। तो तेल हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे करना है शुरू में। जब ये फ्राई हो जाए एक साइड से तो उसके बाद हमें फ्लेम को मीडियम कर देना है, हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करेंगे। तो दोस्तों चलिए उलटते पुलटते हुए इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेते हैं।
तो देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया इसका कलर आया है। तो देखने से ही पता चल रहा है कितना मज़ेदार ये नाश्ता है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि नाश्ता बना कैसा है। तो देखिए बहुत ही मज़ेदार स्वादिष्ट नाश्ता बनके तैयार हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो देख सकते हैं ना कितना मज़ेदार रेसिपी बनके तैयार हो गया है दोस्तों। तो एंजॉय करिए दोस्तों। धन्यवाद।